मैट्रिक और इंटर के छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्च में ही रिजल्ट का लक्ष्य, यानी यह जो न्यूज़ है प्रभात खबर में 7 मार्च को छपी है। 7 मार्च को ये खबर छपी है। यहाँ पर देख सकते हैं कि मार्च में ही रिजल्ट देने का लक्ष्य रखा गया है, इसलिए मार्च में 15 मार्च के बाद किसी भी तिथि को आ सकता है रिजल्ट। कल के न्यूज़ में हम आपको बताएंगे कि इंटरमीडिएट की जो कॉपी है वह जांच जो है कि ख़त्म होने वाली है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति इंटर व मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट मार्च में ही देने का लक्ष्य रखा है। इससे पहले 2019 में बोर्ड ने सबसे कम समय में इंटर व मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर रिकॉर्ड कायम किया था और इस बार तमाम परेशानियों के बाद भी बोर्ड कॉपी के मूल्यांकन को लेकर सक्रिय है। हड़ताल जारी है, बावजूद मूल्यांकन का कार्य बेहतर तरीके से निपटाया जा रहा है। 9 मार्च तक इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन का लक्ष्य रखा गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले दिन नहीं हुई जांच, यानी 5 मार्च से मैट्रिक की कॉपी की जांच शुरू होनी थी, तो 5 मार्च को कॉपी की जांच शुरू नहीं हुआ है, 6 मार्च से शुरू हो गया है। अब यहाँ पर है कि प्राथमिक व माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों के लिए अनिश्चितकालीन हड़ताल के बीच पहले दिन मैट्रिक कॉपियों का मूल्यांकन कार्य शुरू नहीं हो पाया। मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2020 की कॉपियों की जांच पटना में शुक्रवार से शुरू हो जाएगी। वैसे तो पूरे बिहार राज्य की स्थिति कमोबेश यही रही है। 2 से 3 जिलों के मूल्यांकन केंद्रों को छोड़कर पहले दिन कहीं भी मूल्यांकन शुरू नहीं हो सका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बोर्ड का जो लक्ष्य है मार्च में ही रिजल्ट जारी किया जाए, क्योंकि पिछले वर्ष भी इंटर का रिजल्ट मार्च में ही जारी किया गया था, उसके बाद मैट्रिक का रिजल्ट अप्रैल में जारी किया गया था। और देखिए इस काम के लिए पूरा करने के लिए जो भी रिटायर शिक्षक हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कॉपियों की जांच में सेवानिवृत्त शिक्षकों की ली जाएगी मदद, यानी 70 साल से कम आयु के जितने भी रिटायर शिक्षक हैं सभी को जो है मैट्रिक इंटर के कॉपी जांच में लगाया जा रहा है, ताकि 100 में जो है कि मूल्यांकन के कार्य को पूरा किया जा सके और रिजल्ट जारी किया जा सके। तो छात्रों के लिए काफ़ी खुशखबरी भरा न्यूज़ है। अगर यह वीडियो पसंद आए तो कम से कम 10 ग्रुप में बस ही फैलाइए। Bihar board से संबंधित न्यूज़ हेतु इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।